हेलो एवरीवन, मेरा नाम है ज्ञान और आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। तो कल फ्रेंड्स हमारा दिन बहुत अच्छा रहा। कल सुबह सुबह ही मैंने आपको बताया था कि मार्केट बुलिश हो सकता है और बुलिश होने का रीज़न भी मैंने बताया था कि क्यों बुलिश हो सकता है। बुलिश होने का जो मेन रीज़न था वो ये था, जब कल सुबह मार्केट यहाँ पे इधर कहीं ट्रेड कर रहा था, 2500 के आसपास ट्रेड कर रहा था और 2500 निकलने के बाद हमने यहाँ पे बाई करा था, याद होगा। तो हुआ क्या था यहाँ पे, यहाँ पे आप देखोगे एच फोर का ये चार्ट है और एच फोर के चार्ट में ये सपोर्ट लगा के मैंने बताया था, आप मेरे एनालिसिस वीडियो में देख सकते हो कि 2480 का मैंने सपोर्ट बताया था और च-, 2507 का मैंने रेजिस्टेंस बताया था। और मार्केट ने जब 2507 को ब्रेक किया तो वो कितना ऊपर गया है आप देख सकते हो। मार्केट 2523, 2524 के पास गया है। आज चांसेस है कि ये अपने ऑल टाइम हाई को भी ये टच कर ले। तो हमने इस वजह से बोला था कि कल के दिन में मार्केट बुलिश होगा, क्योंकि यहाँ पे ट्रेंड लाइन ब्रेक हो चुका, हो चुका था और रीटेस्ट भी कर लिया था, यहाँ पे रीटेस्ट भी हो गया था। तो 2500 के ऊपर हम बाय, हमने बाय किया और 2507 हमारा टारगेट था। लेकिन जब मार्केट ने 2507 को ब्रेक किया तो मैंने बोला था कि भाई अब मार्केट ऊपर ही जाएगा, क्योंकि 2507 रेजिस्टेंस था हमारा, जहां पे मार्केट प्रीवियस टाइम में रिजेक्शन लेके नीचे आ जा रहा था। आप देख सकते हो यहाँ पे ये बोला, ये, अ, वो जोन है 2507 का, यहाँ से मार्केट बार-बार रिजेक्शन ले रहा था इस वाले जोन से, एक बार, दो बार, हर टाइम ये जब गया है तो इसने इस जोन को ब्रेक किया है और ब्रेक करके ऊपर ही निकला है एच फोर के चार्ट में। अब हम अगर एच वन में आते हैं तो एच वन में भी फ्रेंड्स हम देखेंगे मार्केट यहाँ पे सपोर्ट ले रहा है। कौन सा एरिया है वो? 2512, 2513 का जोन है जहां पे मार्केट सपोर्ट ले रहा है। और नीचे इसका एक जोन पड़ा है 2506, 2507। 2506, 2507 पहले हमारा रेजिस्टेंस था, अब ये हमारा सपोर्ट बन गया है। तो support become resistance, resistance become support, ये मैंने आपको पहले भी बताया है। तो मार्केट कल जब सुबह सुबह मार्केट ने 2507 को ब्रेक किया था तो रीटेस्ट नहीं किया था, याद होगा, रीटेस्ट नहीं किया था और बिना रीटेस्ट करे ही निकल गया था। शाम को ये इसने यूएस सेशन में रीटेस्ट लिया 2507 का। बार बार सबको लग रहा था कि अब जा रहा है नीचे तो अब ये गिर ही जाएगा, गिर ही जाएगा। लोगों को चार्ट और स्ट्रक्चर समझ में नहीं आते, लाइव में भी लोग परेशान करते हैं, आपने देखा ही होगा, लोग परेशान करते हैं कि हाँ सेल है, सेल है, सेल है, मार्केट सेल है, तू बाई क्यों कर रहा है, फलाना ढिमकाना, पता है आपको। तो हमने कल 3 बार बाई लिया था और आप देखोगे स्टिल मार्केट बुलिश ही है, बेरिश नहीं है। चार्ट जिसको भी थोड़ा बहुत चार्ट समझ में आता है, ये चार्ट देख के ही समझ सकता है कि हाँ मार्केट बुलिश है या बेरिश है। ये चार्ट आपको बता रहा है कि मार्केट बेरिश नहीं है। जब मार्केट नीचे जा रहा था, जब मार्केट बेरिश था, मैंने बोला था कि अभी मार्केट देखो गोल्ड बेरिश है।
वीक है। अभी गोल्ड क्या है, स्ट्रांग है, बहुत ज्यादा स्ट्रांग है। रेट कट की बात आने वाली है, अगर रेट कट होते हैं तो मार्केट अभी बहुत ज्यादा ऊपर जाने वाला है, ऑल टाइम हाई को भी ब्रेक करेगा और ऊपर निकलेगा। जब मार्केट बेरिश था तो क्या हुआ, लोअर लो लग रहा था, लोअर लो लग रहा था, लेकिन यहाँ पे क्या लोअर लो लगा पाया? ये नहीं लगा पाया। हमारी ट्रेंड लाइन को ब्रेक किया, ट्रेंड लाइन को ब्रेक किया मतलब क्या हुआ, ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर हुआ। जो, जो हम ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर हम कहते हैं एसएमसी में ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर, वही स्ट्रक्चर का ब्रेकआउट आपको साफ-साफ नहीं दिख रहा है। लोअर लो लग रहा है, लोअर लो लग रहा है, लेकिन यहाँ पे क्या कोई लोअर लो लग पाया? इसके नीचे मार्केट गया, नया लो लगाने नहीं गया, ये ऊपर ब्रेक कर दिया, ऊपर ब्रेक किया, उसके बाद क्या लग रहा है, हायर हाई लग रहा है। साफ समझ में आ रहा है कि मार्केट अभी हायर हाई बना रहा है। अब हायर हाई बनता है तो मा-, हायर हाई बनता है बुलिश मार्केट में, बेरिश मार्केट में बनता है लोअर लो। तो चार्ट देख के समझ में आ जाता है। इसलिए हमने कल कहा था कि कल मार्केट जो है बुलिश रहेगा और बुलिश ही रहा। लेकिन फिर भी कुछ लोगों को बहस करनी होती है, कुछ लोगों को बस कुछ ना कुछ बोलना होता है, तो वो आ जाते हैं और वो आते रहेंगे। तो उनको हमें इग्नोर करना है, हमें अपनी समझ को बढ़ानी है, हमें समझना है कि हाँ चार्ट पे क्या हो रहा है। तो चार्ट पे मार्केट अभी भी बुलिश है, अगर डिप लगाता है 2507 तो हम बाई में ही देखेंगे इसको। 2507 के अगर नीचे निकलता है तो फिर सोचना पड़ेगा, लेकिन 2507 तक जब तक मार्केट है, 2507 तक का सपोर्ट लेकर के मार्केट ऊपर निकलेगा। तो अभी हम बुलिश साइड पे, बुलिश साइड पे हैं और मार्केट अभी ऊपर ही जाएगा, इस हाई को ब्रेक करेगा तो फिर 2529 और 2529 से लगा करके 2532 का एरिया है, ये एक जोन है, मार्क कर दे रहा हूं मैं चार्ट पे, ये रहेगा। अगर इसको ब्रेक कर देता है मार्केट, मार्केट अगर इस जोन को ब्रेक कर देता है तो एक नया हाई लगते हुए आज के दिन में हमें मिल सकता है। तो हम वेट करेंगे, अगर हमें फ्रेश बाई करना है तो ब्रेकआउट करे हाई को और रीटेस्ट पे हम इसको बाई करेंगे और एक नया हाई लगते हुए हमें देखने को मिल सकता है। तो मार्केट बुलिश है, हमें सेल का ट्रेड बिल्कुल नहीं देखना चाहिए मेरे हिसाब से। बाकी यह वीडियो एजुकेशनल पर्पस के लिए, हम सीखने समझने के लिए इसको लेते हैं, इस पे कोई ट्रेड ओपन करने की सलाह नहीं है। चैनल पे नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और हमारी डेली लाइव स्ट्रीम होती है, आप उसे भी ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you so much, bye bye, take care.